सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे नायका यानी कि fashion e commerce ventures limited ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के नंबर और इसका जो इफेक्ट है वो हमें कल के दिन स्टॉक के ऊपर कैसा देखने को मिलेगा, because market closing के बाद रिजल्ट आए हैं तो इफेक्ट तो कल के दिन स्टॉक के ऊपर आएगा। तो चलो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखोगे भी कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, ऑल फिगर इन रुपीज मिलियन में दे रखा है, ये हम करोड़ में कन्वर्ट करेंगे क्वार्टर एंडेड यहाँ पर, और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड। अगर बात की जाए टोटल इनकम क्या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार टोटल इनकम कैसी है अभी सोलह हज़ार सात सौ पचास मिलियन करोड़ में कन्वर्ट करें तो एक हज़ार छः सौ पिचहत्तर करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था अभी एक हज़ार सात सौ छियानवे करोड़, और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में कंपेयर करें तो वहाँ पर एक हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ की इनकम थी, यानी कि ईयर टू ईयर इनकम में जंप है, but quarter to quarter income में फिर गिरावट हमें देखने को मिली है। और रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आप लोग ऊपर में देख लेना। इसके बाद देखोगे इसके जो एक्सपेंसेस हैं यानी जो खर्चे किए हुए कंपनी ने वो कैसे हैं, एक हज़ार छः सौ पचपन करोड़ के, प्रीवियस में एक हज़ार सात सौ उनहत्तर करोड़ के, और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक हज़ार तीन सौ दो करोड़ के। ईयर टू ईयर एक्सपेंस में जंप है, but quarter to quarter expense में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। और अब के बार जो रिवेन्यू है एक्सपेंस से आप लोग देखोगे फिर ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने प्रॉफिट बनाया भाई, लेकिन प्रॉफिट कितना चलिए देखते भी net profit for the period अगर बात करें तो अब की बार जो प्रॉफिट है भाई वो है नाइन्टी मिलियन, जी हाँ नब्बे मिलियन यानी कि नौ करोड़ के आसपास का, जबकि प्रीवियस में सत्रह करोड़ का प्रॉफिट था, और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में आप लोग देखोगे दो करोड़ का प्रॉफिट। तो ईयर टू ईयर आप लोग देखोगे प्रॉफिट्स में हमें एक ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है, दो करोड़ से नौ करोड़ पर प्रॉफिट आए हैं। तो सीधे तौर पर आप लोग देखोगे भी आ, ये जो अभी हमें लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ परसेंट के आसपास इंक्रीज होते हुए नजर आया प्रॉफिट, तो ठीक है साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास। उसके बाद आप लोग देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर सत्रह करोड़ से प्रॉफिट आया नौ करोड़ पर, यानी कि यहाँ पर फिफ्टी परसेंट डाउन आया है। तो यहाँ पर ये इसके रिजल्ट है, यानी कि क्यू ऑन क्यू बेसिस पर थोड़े से रिजल्ट्स खराब है, but year on year basis पर काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं। इसके बाद देखोगे भी ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में प्रॉफिट लगभग बीस करोड़ से प्रॉफिट उछल कर हो गया अभी लगभग उनतालीस करोड़। तो ये इसके रिजल्ट है। इसके अलावा आप लोग देखोगे अर्निंग पर शेयर दो पैसे रहे, जबकि प्रीवियस में छः पैसे था, प्रीवियस ईयर सेम क्वार्टर में एक पैसे। अब आपको बता दें भी इसका इंपैक्ट कैसा रहेगा स्टॉक के ऊपर। आप लोग देखोगे अर्निंग पर शेयर जो एक्सपेक्ट किया गया था आया कितना, दो पैसे, और एक्सपेक्ट किया गया था अभी चार पैसे का, यानी कि दो पैसे ईपीएस कम हमें आते हुए नजर आए हैं। इसकी वजह से फिफ्टी परसेंट ईपीएस डाउन गया है भाई, तो इसका यहाँ से नेगेटिव असर स्टॉक के ऊपर आएगा। उसके बाद आप लोग देखो रिवेन्यू क्या एक्सपेक्ट किया गया था, रिवेन्यू सोलह सौ पचास करोड़ एक्सपेक्ट किया गया था, आया कितना है, आया तो भाई देखो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सोलह सौ सड़सठ करोड़ के आसपास, यानी कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो दिया गया है ना वो तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी बीट हुआ है, लेकिन जो ईपीएस एक्सपेक्ट किया गया था वो यहाँ पर फिफ्टी परसेंट डाउन गया है। तो फ्लैट रिजल्ट्स आते हुए नजर आए हैं। और बाकी देखेंगे अभी क्वार्टर टू क्वार्टर जो खराब आया है उसका का, आ, कहीं नेगेटिव असर स्टॉक के ऊपर ना हो जाए रिवेन्यू। इसके साथ साथ आप लोग देखोगे टोटल एसेट्स वगैरह यहाँ पर वीडियो को पोस्ट करके, ठीक है। और रही बात कंपनी के ऊपर डेट की, तो यहाँ पर आप लोग देखो भी कंपनी के ऊपर जो बोरोइंग हमें देखने को मिल रही है वो प्रीवियस से हमें जो भी जीरो होती हुई नजर आई है और शॉर्ट टर्म में आप लोग देखोगे इंक्रीज हुई है। ठीक है, तो ये टोटल अपडेट्स है। इसके अलावा कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you for watching the video.